Hello friends, welcome to Radha kitchen Tadka. आज बनाएंगे paneer tikka घर पर बहुत ही आसानी से। आइए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैंने एक कप फ्रेश दही लिया है। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। अगर आपका दही पतला है तो थोड़ी देर के लिए छलनी में या सूती कपड़े में डालकर उसे थोड़ा गाढ़ा कर लें। अभी इसके अंदर डाल दिया है मैंने दो चुटकी हल्दी, आधा छोटी चम्मच नमक और कलर के लिए यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। कश्मीरी मिर्च से कलर बहुत अच्छा आता है, ज़्यादा तीखी नहीं होती। एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा डाल दिया है चाट मसाला आधा छोटी चम्मच, थोड़ा सा डाल दिया है मैंने आधा छोटी चम्मच ही अजवाइन को क्रश कर कर। इसके बाद इसके अंदर डालेंगे गरम मसाला एक चम्मच, ये आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और एक चम्मच डाल दिया है भुना हुआ बेसन और थोड़ा सा डाल दिया है अदरक और लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा भी डाल दिया है क्रश कर कर। और इसके बाद इसके अंदर डालेंगे नींबू का रस, एक पूरे नींबू का रस निकाल कर उसे डाल दिया है मैंने, रस को छान कर डाला है। अच्छी तरह से मिला देंगे सारी ही चीज़ों को बिल्कुल स्मूथ होने तक। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है, घर में बनाएंगे बिल्कुल शुद्ध तरीके से। और यहाँ पर मैंने लिया है ऑयल, ऑयल को बिल्कुल गर्म कर लिया है, बिल्कुल हॉट ऑयल लिया है। एक बड़ा चम्मच लिया है मैंने ऑयल, एक टेबल स्पून। अभी इसे डाल दिया है। अच्छी तरह से मिला देंगे, इससे बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है और बिल्कुल स्मूथ सा ये बैटर बनकर हमारा तैयार हो चुका है। बिल्कुल इसी तरह का चाहिए हमें। अभी यहाँ पर मैंने कुछ प्याज और शिमला मिर्च, एक प्याज और एक शिमला मिर्च को ऐसे चौकोर पीसीस में कट कर रखा था, उसे डाल दिया है। और 300 ग्राम यहाँ पर मैंने पनीर लिया था, बिल्कुल चौकोर पीसीस में कट कर कर इसे डाल दिया है। बिल्कुल हल्के हाथ से हमें इसे मिलाना है, बहुत जल्दी जल्दी नहीं मिलाना है क्योंकि इससे पनीर टूट सकता है। बिल्कुल हल्के हाथ से इसे मिलाकर तैयार कर लेंगे। इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखने देते हैं। आप आधा घंटा एक घंटा भी रख सकते हैं। और रेस्ट के बाद देखिए ये हमारा पनीर कुछ इस तरह से बनकर तैयार हो चुका है। अभी हल्के हाथ से एक बारी फिर से इसे मिला लेंगे, बिल्कुल हल्के हाथ से। और फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से निवेदन है, अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन प्रेस करें ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए। और अगर आपने सब्सक्राइब करके रखा है तो दिल से धन्यवाद। मार्केट में ये स्टिक बहुत आसानी से मिल जाती है, आप छोटी भी ले सकते हैं, बड़ी भी ले सकते हैं। और इस तरह से इसके अंदर डाल लेंगे स्टिक के अंदर। पहले मैंने डाला है एक पीसीस शिमला मिर्च का, फिर पनीर, फिर प्याज, फिर से शिमला मिर्च डाल दी है। इसी तरह से पूरी ही स्टिक के अंदर डाल लेंगे। आप चाहें तो अभी इसे तवे पर भी सेक सकते हैं।
तवे पर भी ये बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होता है paneer tikka, बट मैं आज इसे airfryer के अंदर फ्राई करना चाहती हूँ। उसी के अंदर इसे फ्राई करेंगे। इसी तरह से मैं बाकी की स्टिक भी तैयार कर लूँगी। और ये देखिए यहाँ पर मैंने ये पनीर की स्टिक तैयार कर ली है और यहाँ पर airfryer की बास्केट ली है। इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है, ब्रश से थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है। अभी इसके अंदर जो हमने paneer tikka की स्टिक तैयार की थी उसे रख देंगे। जितनी आपके बास्केट में आती हो उतना ही भरी आपको रखना है। यहाँ पर मेरे बास्केट में तीन आ रही है, इसीलिए मैंने तीन स्टिक रख दी है। और ये है हमारा अगारो का airfryer. अभी इसके अंदर जैसे ही बास्केट डालेंगे ये ऑन हो जाता है प्लग में लगाने के बाद। और इसे 10 मिनट के लिए 180 डिग्री के ऊपर हम फ्राई कर लेंगे। 10 मिनट के लिए इसका टाइम सेट कर दिया है। 10 मिनट के बाद हमारे paneer tikka बनकर तैयार हो जाते हैं। इस airfryer की स्पेशल बात यह है कि इसके अंदर बहुत ही कम ऑयल में खाना बनकर तैयार हो जाता है। आप इसके अंदर पकोड़े, समोसे कुछ भी बना सकते हैं बिना ऑयल के। बिल्कुल हल्का सा ऑयल आपको ब्रश करना होता है और आपके समोसे, पकोड़े, जो भी आप रेसिपी बनाना चाहते हैं वो फ्राई हो जाती है। इसमें केक भी बेक कर सकते हैं आप, बहुत ही काम का है। और ये देखिए बनकर तैयार हो चुका है। ये इस तरह से आवाज़ देना स्टार्ट कर देता है जब ये बनकर तैयार हो जाता है। इसका जैसे ही बास्केट निकालेंगे और ये देखिए हमारा paneer tikka बनकर तैयार हो चुका है। बहुत ही प्यारा सा कलर आया है, बहुत ही सुंदर सा कलर है। देखिए कितना अच्छा बेक हो चुका है। अब इसे निकाल लेते हैं बास्केट से। I hope recipe बहुत पसंद आई होगी। और ये हमारा paneer tikka बनकर बिल्कुल तैयार है। अगर आप भी airfryer ख़रीदना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप चेक कर सकते हैं और ख़रीद सकते हैं। Thank you.